राजस्तान कॉंग्रेस में क्या सब कुछ ठीक ठाग चल रहा हैं? क्या लोकसवाज आवों से पहले राजस्तान कॉंग्रेस में कोई नया भूचाल आने वाला है? क्योंकि मोदी और अमिश शाह को हर हाल में राजस्तान की सभी पत्सी सीटें चाहिए? ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक ही दिन में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविन सिंग दोटासरा और प्रभारी सुखजेंदर सिंग रंधावा ने अर्टों कहलों से लेकर सचेन पाइलट को घेरे में खड़ा कर दिया हैं पहले दोनों बयानों को समझी हैं और बोले बीकानेर में पार्टी संभाल रहे जलास्थर के पताधिकारी अगर काम नहीं कर सकते अगर भीड नहीं ला सकते तो ऐसे लोगों की जरूरत नहीं गोविन सिंग दोटासरा में ये खीज क्यों हैं? किसकी नाराजगी किस पर निकाल रहे हैं? इस पर चर्चा होती ही उससे पहले कॉंग्रीस प्रदीश प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा का बयान भी सामने आ गया रंधावा जो कह रहे हैं वो साबित कर रहा है कि पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है लेडर से उसे कहते हैं जो लेडर कैसा फुट पार्ट जो स्ट्रोंग हो जो फटकर निस्वाइब कि यार हम तो भाज्य मंद करेंगे जर्फ पर कराता है तरवाजय भुडू कर कोई पार थी मैं द्यारियां थाल मैं देवतार लांके फोटरिवे जंती द्या कर जहूंँ तो कंद की बेरे से और द्रफास्ता जीसे बुडू होगी जया है कि हम स्टेंट के लेड़े पाई लिए अधिकर नहीं करते हैं अगर हम एक बात होगी जो आपने डिसाइब कि यार्फ पर ऐसे तो आज रंदावा साफ कह रहे हैं कि बो और दोटासरा विधानसवा जुनाओं में कई विधायकों के टिकट काटना चाहते थे कुछ लोगों के पक्ष में स्टेंड लेना चाहते थे लेकिन ले नहीं पाई तो भला उनको स्टेंड लेने से किसमे रोका और सवाल ये भी कि आखर पाल्टी के प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष पाल्टी के भीतर की बातों को इस तरह खोले मंचों पर क्यों कह रही हैं निशाने पर कौन हैं अशोग गहलूद या सचिन पाईलर्ट प्यूरु रिपूर्ट पॉलिटिकल पंचायत